तो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप play store से free fire एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने का ट्राई करते हैं तो आपको कुछ इस तरह से पेंडिंग की प्रॉब्लम आ जाती है। आपकी जो गेम है वो इंस्टॉल नहीं हो पाती है, सिर्फ आपको यहाँ पर शो करता है पेंडिंग। काफ़ी टाइम से आपको ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है, तो आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ इसका सोल्यूशन। तो इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। यहाँ पर मैं आपको तीन से चार सॉल्यूशन इसके बताऊंगा, उनको अप्लाई करेंगे तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। मे भी हो सकता है आप पहले ही सॉल्यूशन से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए, तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। तो चलिए जान लेते हैं इस प्रॉब्लम छुटकारा पाने के लिए हमें क्या करना है। जो ये पेंडिंग की प्रॉब्लम है, इसके लिए सबसे पहला काम आपको play store पर आना होगा। यहाँ पर play store में आने के बाद गाइज आपकी प्रोफाइल पर क्लिक कर लेना है। Then यहाँ पर आपको सेटिंग देखने को मिल रहा है, सेटिंग पर आइए। यहाँ पर आपको जनरल और फिर उसके नीचे नेटवर्क प्रेफरेंसेस देखने को मिल रहा है, इस पर क्लिक कर लीजिए। Then उसके बाद ऐप डाउनलोड प्रेफरेंसेस है, इस पर क्लिक करिए। यहाँ पर आपको ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं, over any network, over WiFi only, ask me every time. आपको यहाँ पर करना है over any network. Over any network पर क्लिक करने के बाद डन कर देना है। Then उसके बाद आप नीचे देखेंगे, नीचे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा अबाउट का। अबाउट पर जैसे आप क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको प्ले play store वर्जन देखने को मिलता है और यहाँ पर लिखा है अपडेट play store. तो कुछ नहीं, आपको अपडेट play store लिखा है तो उस पर क्लिक कर देना और अपने play store को अप टू डेट कर लेना है। जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ, यहाँ पे लिखा है Google Play Store is up to date, मतलब मेरा गूगल play store है अपडेट है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, अप टू डेट है। अगर आपका भी अप टू डेट है तो आपको यहाँ से आ जाना है बैक, अगर नहीं है तो उसको अपडेट कर लेना है। फिर उसके बाद आपको काम करना है, डायरेक्टली सेटिंग में आना है, स्क्रॉल करना है और यहाँ पर ऐप्स देखने को मिल रहा है, ऐप्स पर क्लिक करिए। Then उसके बाद मैनेज ऐप्स है, इस पर क्लिक करिए। यहाँ पर सर्च बार है, सर्च बार में आपको play store को सर्च कर लेना है। गूगल play store को यहाँ से ओपन कर लीजिएगा। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर स्टोरेज देखने को मिल रहा है, स्टोरेज पर क्लिक करिए, then clear data और इसका क्लियर ऑल डेटा कर लीजिए। ये काम आपको ज़रूर से कर लेना है। इतना काम करने के बाद अब आपको फाइनली एक काम और करना होगा। अब आपको मोबाइल की सेटिंग में फिर से जाना होगा। जैसे आप मोबाइल की सेटिंग में जाएंगे, आ, मैं आपको बता दूं मेरे पास एम आई का मोबाइल है, तो कुछ इस तरह से यहाँ पर सेटिंग्स देखने को मिलेंगी। अगर आपके मोबाइल में कोई अदर मोबाइल है तो उसके लिए भी मैं आपको बता दूंगा ऑप्शन में भी मिल जाए आपको आपके मोबाइल में वो सब सेटिंग्स। तो यहाँ पर आप जैसे ही ओपन करेंगे सेटिंग, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कनेक्टिंग एंड शेयरिंग। तो कनेक्टिंग एंड शेयरिंग पर मैं क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पर स्क्रॉल करना है आपको, और स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलता है reset WiFi, mobile network and Bluetooth, इस पर क्लिक कर लेना है।
अब यहाँ पर होगा क्या गाइज, जैसे ही आप यहाँ पर नीचे देखेंगे रीसेट सेटिंग, इस पर क्लिक करना है आपको। यहाँ पर आपसे पासवर्ड मांगेगा, पिन डालेंगे तो आपको जो है यहाँ पर आपकी वाईफाई की, मोबाइल डाटा की और ब्लूटूथ की सेटिंग रीसेट हो जाएगी। अगर इंटरनेट से रिलेटेड प्रॉब्लम होगी तो इंटरनेट से रिलेटेड प्रॉब्लम यहाँ से सॉल्व हो जाएगी आपकी, क्योंकि आपके नेटवर्क वगैरह फिर से रीसेट हो जाएंगे, जो भी सेटिंग वगैरह होगी। तो यहाँ से ये काम ज़रूर कर लेना है आपको, नेटवर्क सेटिंग रीसेट कर लेनी है। Then उसके बाद कुछ नहीं करना है। अब आपको चेक कर लेना है आपकी जो प्रॉब्लम सॉल्व हुई या नहीं हुई। तो हंड्रेड एंड वन परसेंट आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, मैं आपके लिए कोई और सोल्यूशन लेकर आऊँगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye.